हर सिचुएशन में पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है और अगर सुबह सुबह आपको Positive News सुनने को मिल जाए तो सारा दिन ही अच्छा जाता है। नमस्कार, मैं आकाश Positive News में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। हमारे इस Positive News का लक्ष्य है कि पूरे देश में सकारात्मकता फैले। आइए हमारे पहली न्यूज़ की शुरुआत करते हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट से। दोस्तों, आप सभी को याद होगा कि कुछ साल पहले हमारे भारत में पोलियो नामक एक बीमारी फैली थी, लेकिन हमारे अथक प्रयास से आज पोलियो हमारे देश से जा चुका है। लेकिन अफ्रीका कॉन्टिनेंट में दो साल पहले ये पोलियो महामारी बहुत ही बुरी तरीके से फैल रही थी। जी हाँ दोस्तों, नेल्सन मंडेला के अथक प्रयास से पूरे अफ्रीका में दो साल में एक भी पोलियो केस नहीं पाया गया है। आइए स्वस्थ कैसे रहें और अपने जीवन को स्वस्थ कैसे रखें, इस बारे में जानते हैं। हमारे हरि वैद्य जी द्वारा जो हमें स्वस्थ रहने के कुछ घरेलू टिप्स बताएंगे और रोग मुक्त कैसे रहें इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। देखते हैं कार्यक्रम स्वस्थ रहो मस्त रहो।
वंदे मातरम, ओम शांति। फिर से एक बार आपका स्वागत है। पिछले एपिसोड में कुछ ऐसी बातें बताई थी एसिडिटी के बारे में, जलन के बारे में। तो आज फिर से कुछ लोगों का प्रश्न आया है कि एसिडिटी के बारे में घर घराऊ अगर कोई उपाय है तो बताओ। जिन लोगों को एसिडिटी रहती है, जलन रहा करती है और खट्टी डकारें आया करती है, जलन वाली डकारें आया करती है, मुंह में छाले भी होते हैं, सिर में दर्द भी रहता है, तो उन लोगों को क्या करना चाहिए? रात को एक गिलास पानी में, पानी पूरा गिलास भर के लेना, रात को एक गिलास पानी में एक से डेढ़ चम्मच पीले रंग की मिश्री ले लेना, एक चम्मच भर के धनिया ले लेना, सब्जी वाला धनिया नहीं, मसाले वाला धनिया, हरा धनिया, एक चम्मच वलियारी ले लेना, बड़ी सौंफ जिसको कहते हैं वलियारी ले लेना, और दस नंग काली मनुका जो दस मिनट पहले उसको भिगो देना अलग से पानी में, बाद में उसको आपके एक गिलास वाले पानी में डाल देना। ये चार चीज़ें मैंने बताई। फिर से बता रहा हूँ कि एक गिलास पानी, उसमें एक से डेढ़ चम्मच पीले रंग की मिश्री, एक चम्मच हरा धनिया, एक चम्मच वलियारी और दस मनुका, इसको रात को भिगो दो और सुबह उसको हिला देना, पानी पी लेना, बाद में बाकी सब चबा चबा के खा लेना। सुबह फिर से नया आप भिगोना शाम के लिए, सुबह शाम दोनों टाइम पीना, बहुत जल्दी फटाफट आपको पेट में राहत हो जाएगी, खाना अच्छी तरह से पचेगा, पित्त का उपद्रव कम हो जाएगा, पेट की जलन, चेहरे की जलन, अतिरिक्त पसीना, आँखों की कमजोरी, इसमें फटाफट आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अस्तु, पूरा श्रेय मैं भगवान शिव के चरणों में अर्पित करता हूँ। वंदे मातरम।
तो जैसा कि आपने जान ही लिया होगा स्वस्थ रहने की चाबी क्या है। इस सप्ताह 10 सितंबर को पूरे विश्व में वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया गया। ये दिवस मनाना इसीलिए आवश्यक है कि मनुष्य जीवन अमूल्य है और इसकी आवश्यकता हर मनुष्य को होनी चाहिए और मनुष्य जीवन को नष्ट नहीं करना चाहिए। प्रति माह 8 से 10 लाख लोग आत्महत्या से मृत्यु को गले लगा लेते हैं। समस्या सामाजिक, आर्थिक, मानसिक और मनोवैज्ञानिक, राजनीतिक जैसे कई हो सकती हैं। वहीं दूसरी ओर एक पशु कभी भी आत्महत्या नहीं करता। आत्महत्या का सबसे बड़ा कारण या कहा जा सकता है कि उसकी जड़ है डिप्रेशन। जी हाँ दोस्तों, एक बार आपने डिप्रेशन से मुक्ति पा ली तो आत्महत्या करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है और डिप्रेशन से मुक्ति पाने का एकमात्र इलाज है मेडिटेशन। अपने आप को भगवान से जोड़ें, उनसे बात करें, उनसे अपने अच्छे बुरे के बारे में वार्ता करें। इसी के साथ आपका मन भी हल्का होगा और डिप्रेशन से भी ज़रूर मुक्ति मिलेगी। मृत्यु को गले लगाने से पहले एक बार ज़रूर सोच लीजिएगा कि जिनकी खुशी सिर्फ आपसे है, आपके जाने के बाद उनका क्या होगा। और अगर फिर भी प्राण त्यागने का इतना ही शौक है तो त्यागिए, स्वराज के लिए त्यागिए, भारत माता के लिए त्यागिए, उस माँ की इज्जत के लिए त्यागिए, जिससे आपके साथी, आपके दोस्त, आपका परिवार और साथ ही पूरा विश्व, पूरा देश आप पर गर्व कर सके। किसी गीतकार ने बहुत खूब कहा है कि धूप में निकल कर देखो, चांदनी में नहा कर देखो, जिंदगी क्या है किताबों से हट कर देखो, और अगर कभी फुर्सत मिले तो गौर से सुनना, पत्थरों में भी आवाज़ है। खैर, इन सारी बातों को अलग रखते हुए लॉकडाउन में अपने संबंधों को सही रखना और संबंधियों के साथ सही व्यवहार करना ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
शांति। संसार चलते चलते ऐसी स्थिति में पहुंच गया है कि हर मनुष्य को भविष्य अनसर्टेन दिखाई देता है। युवक सोच रहे हैं क्या करें, उद्योगपति सोच रहे हैं क्या करें, बिजनेस पीपल सोच रहे हैं क्या करें। हर मनुष्य का मन एक विशेष सी दुविधा में है, क्या करें, क्या होगा। परंतु हम सभी क्रिएटिव प्राणी हैं। अपनी इस अंदर की सूक्ष्म शक्ति को पहचानें। हमारे अंदर क्रिएटिव एनर्जी है। हमारा एक द्वार बंद होता है, हम दूसरा खोल लेते हैं।
एक जगह हमें मार्ग अवरुद्ध नजर आता है, हम नया मार्ग चुन लेते हैं। हम क्रिएटर हैं, हमें हार नहीं माननी है। क्रिएट करें, आपके अंदर ही क्षमता है, जिस भी फील्ड में आप हैं। चिंतन करें, परेशान ना हो, निगेटिव ना हो, अन्यथा आपकी सारी क्रिएटिव एनर्जी इस निगेटिविटी में समाप्त हो जाएगी। इसलिए जितना आप पॉजिटिव रहेंगे, जितना आप एकाग्र होंगे, अपने मन की शक्तियों को नष्ट नहीं करेंगे, तो आपको ऊपर से इंट्यूशंस प्राप्त होते रहेंगे और आपको एक सुंदर मार्ग मिल जाएगा। लॉकडाउन का समय है, हर व्यक्ति सोच रहा है क्या होगा और क्या करेंगे। माता-पिता अपने बच्चों की पढ़ाई को लेकर भी आशंकित हैं, क्या करें, ऑनलाइन तो सब बच्चे पढ़ते नहीं हैं। हर व्यक्ति आशंकित है, परंतु हमारे पास सद्विवेक है, हमारे पास सुंदर मन की शक्ति है। हमें ये भी जान लेना चाहिए कि हम भगवान के बच्चे हैं, उसकी शक्तियां भी हमारे पास हैं, उसके प्यार की फीलिंग भी हमारे साथ है, वो भी हमारी केयर करता है, क्योंकि वो सच्चा माता-पिता है। परंतु ये तब होगा जब हम उससे भी जुड़ जाएंगे, तो वो भी हमें बहुत मदद करेगा। वो स्वयं हमारी छत्र छाया बनकर हमारी सेफ्टी करेगा, हमारे भविष्य को उज्जवल करेगा, क्योंकि वो भाग्य विधाता भी है। हम उसकी संतान हैं, हम भूल गए, हम उसकी संतान बन जाएं, हमारे लिए वो भी सोचेगा कि हम क्या करें और हमारे, हमें गाइडेंस देगा कि ये करो, और उसकी गाइडलाइन में चलने वाला हमारा जीवन सहज ही मंजिल पर पहुंच जाएगा।
आज सारी दुनिया के सामने एक मुसीबत की घड़ी है और इस मुसीबत की घड़ी का सबसे एक सॉल्यूशन है राजयोग। आप राजयोग करना किसी भी नज़दीकी प्रजापिता brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेंटर से जाकर संपर्क कर सकते हैं। आइए जानते हैं कल की बातें में कि कल क्या-क्या घटनाएं घटी।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के सरसंघ चालक पूजनीय डॉक्टर मोहन भागवत जी के जन्मदिवस पर हमारी ओर से हार्दिक शुभकामनाएँ। भगवान आपको अच्छा स्वास्थ्य और आशीर्वाद दे। अभिनेता Paresh Rawal national school of drama के अध्यक्ष बनाए गए। उनकी नियुक्ति चार साल के लिए हुई है। यह पद 2017 से खाली था। केंद्रीय सांस्कृतिक राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने परेश रावल जी को शुभकामनाएँ दी। माननीय परेश रावल जी को माननीय राष्ट्रपति जी ने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया। उनकी प्रतिभा का लाभ देश के कलाकार एवं छात्रों को मिलेगा। नई शिक्षा नीति पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित करते हुए कहा कि अब तो काम की असली शुरुआत हुई है। अब हमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति को उन्नति के प्रभाव के तरीके से लागू करना होगा। मुझे खुशी है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने में हमारे देश के प्रिंसिपल और शिक्षक उत्साह से हिस्सा लेंगे। कुछ दिन पहले शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के बारे में देश भर के टीचर्स my government app पर उनके सुझाव मांगे थे। एक सप्ताह के भीतर पंद्रह लाख से ज़्यादा सुझाव मिले। बच्चों के मैथमेटिक थिंकिंग और साइंटिफिक सुझाव विकसित करने पे बहुत आवश्यक सूचना जताई। मैथमेटिक थिंकिंग का मतलब केवल यही नहीं कि बच्चे मैथमेटिक के प्रॉब्लम सॉल्व करें, बल्कि सोचने का तरीका भी ऐसा हो। आइए देखते हैं आज हमारी मीठी प्रभा बहन जी हमारे लिए कौन सी नई कहानी लेकर आई हैं। आपका और मेरा पसंदीदा कार्यक्रम कहानी से सीखो।
आज के दौर में इंसान भय, चिंता, तनाव से ग्रस्त है। कई बार जाने अनजाने में इंसान से कुछ गलतियाँ भी हो जाती हैं और कुछ गलतियाँ तो ऐसी होती जो जीवन भर नहीं भूलती। तो कई बार मन में प्रश्न उठता है कि क्या ऐसा कोई रास्ता नहीं जो हमसे हुए गुनाह, अपराध बोध जो जीवन में कहीं ना कहीं आत्मा को कचोटते रहते हैं, उससे हम निजात पाएँ? हाँ है। एक बहुत ही साधु किस्म के व्यक्ति, यानी बहुत ही भगवान के भक्त, उनका बेटा विदेश जाने लगा। जब वो विदेश जाने लगा तो पिता को लगा कि वहाँ की संगति में कहीं बच्चा बिगड़ ना जाए। उन्होंने एक लकड़ी की पटरी उस बच्चे को दी और कहा, बेटा, ईमानदारी से जब भी कभी कोई गलती हो तो इसमें एक खीला ठोक देना। वो बच्चा बहुत ही आज्ञाकारी था। विदेश गया, रोज रात को जब लौट के आता तो सोचता दिन भर में कोई गलती तो नहीं हुई, और उसे याद आता कि हाँ, ये तो आज मैंने झूठ बोला था या कुछ गलत किया था, और वो खीला ठोक देता। कुछ वर्ष बीत गए, पिता का फोन आया, बेटा अगले महीने तुम्हारी बहन की शादी है और तुम्हें शादी में आना है, लेकिन याद रखो तुम्हें वो पटरी भी साथ में लेकर आना है। और जैसे ही बेटे ने ये बात सुनी, घर गया, देखा पटरी तो पूरे खीलों से भरी हुई थी। मन में डर लगने लगा, पिताजी देखेंगे कि इतनी सारे अपराध, इतनी सारी गलतियां की, क्या सोचेंगे। लेकिन पिता ने आते वक्त ये बात भी कह दी थी कि बेटा जब भी जीवन में कोई नेक काम करो तो एक एक खीला निकाल देना। उसके पास एक माह का समय था, सुबह से शाम तक हर किसी का भला करता, जिस किसी की कोई मदद कर सकता वो मदद करता, और रात को आके दिन में सोचता क्या भलाई की, और एक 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 पटरी से खीला निकालते जाता। एक महीना हुआ, पूरी पटरी खीलों से निकल गई और उसका भारत वापस आने का समय भी हो गया। तो पिता उसे एयरपोर्ट पर लेने आए, गले मिला, बहुत एक दूसरे से प्रेम कर रहे। और उसी समय पिताजी ने कहा, मेरे राजा बेटा, मैंने जो पटरी तुम्हें दी थी वो मुझे दिखाओ। बच्चा जोर जोर से रोने लगा। कहा क्या हुआ? कुछ नहीं। कहा क्या हुआ? कहा कुछ नहीं। कहा मुझे पटरी चाहिए। बेटे ने बैग में से निकाल के वो लकड़ी की पटरी पिताजी को दे दी। पिताजी देखकर खुश हो गए। कहा बेटा इसमें तो एक भी खीला नहीं है, I am very happy with you. बेटा और जोर से रोने लगा। कहा तुम रो क्यों रहे हो? कहा पिताजी खीले तो नहीं हैं, लेकिन पटरी में जो होल हो गए हैं, जो छेद हो गए हैं, वो तो मेरी आत्मा को कचोटते हैं कि मैंने गलती तो की थी, भले ही मैंने नेक कर्म करके वो खीलों को निकाल दिया, लेकिन ये मेरे दिल में जो छेद हुए मेरी आत्मा को कचोट रहे हैं, इसे क्या करूं? तब पिता ने कहा घबराने की बात नहीं, हमारी संस्कृति सर्वश्रेष्ठ संस्कृति है, चलो तुम्हें एक जगह ऐसे ले चलता हूँ जहाँ जाकर ये छेद भी जो तुम्हें लगता है तुम्हारी आत्मा पे बोझ बने हुए हैं वो मिट जाएंगे। और वो जगह थी आध्यात्मिक सेवा केंद्र brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय। जो ज्ञान आत्मा को परमात्मा से जोड़कर परमात्मा की शक्ति लेकर आत्मा पे कई जन्मों के पड़े बोझ, अपराध बोध, कई ऐसे गुनाह उनको मिटा देता है। और वो बेटा बहुत खुश हुआ। आप सबसे यही नम्र अनुरोध है, आज की इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में डर भय से पल पल हम जी रहे हैं। सुबह निकलते हैं तो ये निश्चित नहीं होता कि हम शाम को लौट के आएंगे या नहीं, पता नहीं कब कौन सी बीमारी लग जाए। ऐसे में अगर आप आध्यात्मिकता से जुड़ते हैं तो वो आध्यात्मिकता आपके अंदर के डर भय को निकाल देती है। आपकी आत्मा पर कोई बोझ है, आपने कोई गलती की है, उस गलती को परमात्मा की शक्ति से आप भर सकते हैं। अनुरोध यही है कि आध्यात्मिकता से अपने आप को जोड़ें। आध्यात्मिकता का मतलब घर बार छोड़ना नहीं है, जंगल में जाना नहीं है, सफ़ेद कपड़े पहनना नहीं है, बल्कि आत्मा और परमात्मा के अध्याय को जानना है। परमात्मा की पॉजिटिव एनर्जी, सकारात्मक ऊर्जा लेकर अपने अंदर की नकारात्मकता को निकालना है, ताकि हमारे मन में हर आत्मा के प्रति, हर मनुष्य के प्रति शुभ भावना और शुभकामना रहे। तो अगर आप अपना जीवन सुखमय शांति में बिताना चाहते हैं, अपने आप को आध्यात्मिकता से जोड़ें। इन्हीं शब्दों के साथ आज के इस कहानी को यहीं पूरा करते हैं। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
आज की कहानी अच्छी लगी ना? दरअसल कहानियाँ हमें प्रेरित करती हैं अच्छे सोच और अच्छे विचार रखने की, और मेरी समझ से आज की कहानी के बाद आपकी सोच और आपके विचार में अवश्य परिवर्तन आया होगा। ऐसे ही Positive News पाने के लिए हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और पसंद आया हो तो लाइक बटन ज़रूर दबा दें। Positive News में मैं आकाश पांडे लेता हूं आपसे अलविदा। बी पॉजिटिव, बी सेफ।